नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Good Morning India की खबरों में। असम के गुवाहाटी समेत पूर्वोत्तर में भूकंप का बड़ा झटका महसूस किया गया। सात बजकर पचपन मिनट पर आई इस भूकंप की रिक्टर स्केल पर तीव्रता छह दशमलव चार बताई जा रही है और भूकंप का केंद्र बिंदु असम का सोनितपुर बताया जा रहा है। झटका कई मिनट तक महसूस किया गया, लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। भूकंप का प्रभाव असम समेत उत्तर बंगाल में भी महसूस किया गया है। गुवाहाटी में कई जगह बिजली गुल है। बताइए जा रहा है कि भूकंप के लगातार दो झटके महसूस किए गए। पहला झटका सात बजकर पचपन मिनट पर महसूस किया गया, इसके थोड़ी ही देर बाद दूसरा झटका भी महसूस किया गया है। असम के कई घरों में दरारें भी आ गई हैं। महाराष्ट्र के थाने के मुंब्रा स्थित प्राइम क्रिटिकल केयर अस्पताल में आज सुबह आग लगने से बड़ा हादसा हो गया। आग लगने की घटना के बाद शिफ्टिंग के दौरान चार लोगों की मौत हो गई। ये आग सुबह करीब तीन बजकर चालीस मिनट पर लगी। बाकी मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया है। फिलहाल बचाव अभियान जारी है। थाने महानगर पालिका ने कहा है कि लगभग तीन बजकर चालीस मिनट पर थाने के मुंब्रा प्राइम क्रिटिकेयर अस्पताल में आग लग गई। दो दमकल गाड़ी और एक बचाव वाहन घटनास्थल पर मौजूद था। आग बुझाने का काम लगातार किया जा रहा है। दूसरे अस्पताल में मरीजों की शिफ्टिंग के दौरान चार लोगों की मौत भी हो गई है। इससे पहले पिछले हफ्ते मुंबई से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर पालघर जिले के विरार में स्थित एक अस्पताल में आग लगने से पंद्रह कोविड मरीजों की जान चली गई थी। इस मामले में पुलिस ने रविवार को अस्पताल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी को और प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी को गिरफ्तार किया था। उनकी लापरवाही और अग्नि सुरक्षा नियमों के उल्लंघन के आरोप में गिरफ्तार किया गया। अधिकारी ने कहा कि जांच के दौरान पुलिस को पता चला कि अस्पताल ने राज्य सरकार और सुप्रीम कोर्ट के विभिन्न नियमों और दिशा निर्देशों का कथित रूप से उल्लंघन किया था। अस्पताल ने इस साल अग्नि सुरक्षा ऑडिट भी नहीं किया था। साथ ही उसके पास अग्निशमन विभाग का अनापत्ति प्रमाण पत्र भी नहीं था। देश के लगभग 150 जिलों में कोविड 19 पॉजिटिविटी रेट 15 फीसदी से ज्यादा है और कोरोना महामारी से इन जिलों के हेल्थ सिस्टम पर स्ट्रेस बढ़ रहा है। ऐसे में इन जिलों में लॉकडाउन लग सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से मंगलवार को एक उच्च स्तरीय बैठक में इन जिलों को लेकर ऐसे कदमों की सिफारिश की गई थी, लेकिन केंद्र अंतिम फैसला राज्य सरकारों से चर्चा के बाद लेगा। मंत्रालय से ज्यादा केस लोड और हाई पॉजिटिविटी रेट वाले जिलों में संक्रमण की प्रसार से निपटने की तत्काल कड़े कदम आवश्यकता बताई है। एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक हमारे एनालिसिस से पता चला है कि बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी रेट वाले जिलों में लॉकडाउन जैसे उपाय अगले कुछ हफ्तों में संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए आवश्यक है। भारत अब लगभग एक हफ्ते से रोजाना तीन लाख से अधिक मामले झेल रहा है। सोमवार को देश भर से तीन लाख तेईस हजार नए मामले दर्ज किए गए, जबकि महाराष्ट्र में सबसे अधिक नए मामले अड़तालीस हजार से ज्यादा सामने आए हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश में तैंतीस हजार से ज्यादा और कर्नाटक में उनतीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए। यहाँ तक कि केरल जैसे कम आबादी वाले राज्यों में रिकॉर्ड मामले आ रहे हैं। भारत की डेली पॉजिटिविटी रेट फिलहाल बीस फीसद है। एक्टिव केस लोड मध्य मार्च से लगातार बढ़ रहा है और सोमवार को अट्ठाईस लाख से ज्यादा एक्टिव केस हो गए हैं। आठ राज्य महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ और तमिलनाडु में देश के करीब करीब सत्तर फीसदी एक्टिव केस हैं। इनमें से हर राज्य में एक लाख से अधिक एक्टिव केसेस हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों ने महामारी की दूसरी लहर के दौरान कुछ राज्यों में बढ़ती पॉजिटिविटी रेट पर चिंता व्यक्त की है। पॉजिटिविटी रेट के कारण हेल्थ सिस्टम पर बुरा असर पड़ रहा है। सोमवार को देश भर में कोरोना से दो हज़ार से ज्यादा मौतें हुई हैं, जिनमें से दस राज्यों में सतहत्तर दशमलव तीन फीसदी मौतें हुई थी। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा पाँच सौ चौबीस मौतें हुई हैं। महाराष्ट्र के बाद दूसरे नंबर पर दिल्ली रहा है, यहाँ तीन सौ अस्सी मौतें हुई हैं। यानी ये कहा जा सकता है लगातार जो मामले हैं वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।